मैं इस समय भेडा घाट जबलपुर नर्मदा नदी के तरफ पर ख़ड़ा हुआ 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 है आज तारीक एक जून तो हजार उन्नीश टाइम सब आठ सुबहे का हुआ हम सभी लोग यहां पर इस्ट्रान करने आए हुए है करें तक है कि अ कि भूत अच्छा रमनी की स्थल है यहां पर कि मेरे पास ख़़िए स्वेतागी कि अ कि यह मेरे पास खड़ी हुए रिंग की और हम सभी लोग यहां पर बेडा राट परिस्टनान करने के लिए आए हुए है बहुत बहुत तेज है यहां पर कि अगरी हमारे पीछे आई हुए है इसा इसा है इसा है कि यह हमारे पास खड़ी है गुन-गुन क्या नाम तेरा गुन-गुन बहुत अच्छा यहां बहुत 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 तेज है चोटी-चोटी शिड्डियां है यहां पर इसके किनारे पर लेकिन इस में उतरना जो है बहुत खतरनाग हो सकता है इसलिए बाहर घाट पर बैटकर ही जातर लोग इसनान कर रहे हैं आप देख रहे हूं बेडा घाट जबलपूर बहुत रमनी किस्थल है अब यह आ रहे हैं अब शेक अब शेक अब शेक शर्मा शेक वावाद करें इसे वाइब करें है अब यह हैं मिठिलेश सर्मा जी आख दी चेते हैं सर्मा जी अबिचित जी इन्हें अपनी परवार की पकणनांग दूच्छी जगह यह यह यहां पर नहाने से शभी पाप नस्ट हो जाते हैं कि लोगों ने विजो अगर जाने अंजाने में कोई पाप किया हुगा तो यहां सब धूल जाएंगे मम्मी जाएक पख़़ लेना मम्मी इसका पख़़ लेना मम्मी